नमस्ते दोस्तों मैं हूँ बुद्धोष का सरे यानि कि आपका अपना दोस्त बीके दोस्तों शुरुवात करने से पहले ही मैं आपको बता दूँ कि यह कोई टेक्नालोजी का चैनल बिल्कुल भी नहीं है लेकिन मेरे कुछ दोस्तों की रिक्वेस्ट पर मैं यह वीडियो इस चैनल पर अपलोड कर रहा हूं तो आज का मेरे टॉपिक यह दोस्तों की कहीं बार होता है कि हमें कोई अच्छा सा ओडियो होता है हमारा कोई MP3 फाइल होती है वह हमें YouTube पे अपलोड करनी होती है चाहिए किसी का गाना हो सकता है किसी के पोईटरी हो सकते कुछ भी हो सक है वह लोग अच्छी तरह से उसको करते हैं या फिर हम लोग उनाएं लोग कहते हैं वो लोग काईड मास्टर या पावर डिरेक्टर या इस तरह के के एप्लिकेशन को यूज करते हुए फोटो को टैच कर सकते हैं लेकिन हम लोग पूरन अतहद रिष्टिबाद देती हो यहां टोटली ब्लाइंड जो लोग होते हैं वह इस तरह के क्या अप्लिकेशन को यूज नहीं कर पाते हैं अच्छी तरह से तो इसी के लिए लेकिन यह सारा का सारा काम जो होता है वह एक वैबसाइट के जरीए विल्कुल भी आसानी के साथ हो सकता है और वैबसाइट का ना मैं फोन यूज कर रहा हूँ मोटो जी फाइफ एस प्लस और यो का अपडेट है मेरा तो शुरुआत करता हूँ मैं सबसे पहले दोस्तो मैं क्रोम ब्राउजर ओपन करूंगा हां एक और भी चीज मैं यहां पर बताना भूल गया कि जिस इमेज को आपको अटैच करना है MP3 के साथ उसको आपको रीनेम करना होगा ताकि आपको ढूंडने में आसानी हो जाएगी और आपको एक अलग से फोल्ड कि उसको में अप्लोड करने जा रहा हूं यूट्यूब पे तो शुरुबात करता हूं मैं सबसे पहले मैं अब क्रूम ब्राउजर खोलूंगा अब देखरों क्रूम ब्राउजर में कौन सी वेटसाइट ओपन होती है मेरी अब तो मैं क्या करूंगा यहां से मोर अप्शन में जाओंगा अलोग को क्लोज करूंगा ओके क्लोज किया मैंने जाओंगा और देखिए दोस्तो इस पर ही जाना होता है में क्रूम पे और जाने के बाद में अगर हमारी वेबसाइट हमें नहीं मिलती है तो हमें इस पर जाकर के अभी न्यू टाब में मैं आ गया हूँ अभी यहाँ पे तीन तरीके हैं या तो हम सर्च बाक्स में टाइप कर सकते हैं या वोई सर्च में टाइप कर सकते हैं या फिर उसके बाद ही तुरंत लेफ टो राइट स्वाइप करने के बाद हमारी सर्च हिस्ट्री भी हमें मिलती है कि रिसेंटली हमने कितनी वेबसाइ कि देखा टूनिस्टूप पहली वेबसाइट मुझे मिल गई आगे बीवेबसाइट है एक यूटूप है एक यूटूप है टूप यूटूप पर जाओंगा क्यों कि मुझे इसी की जरूरत है है वेबस ने शुरुबाद किये है उसको किसे सारे जो बोलता है उस पर आप द्धान मत दीजिए वो website की कोछ policies होती है उसके बारे में टॉक्बैक बोलता है हमें और ये सारी चीजें टॉक्भाइं बता देता है तो उसको आप जयादा ध्यानOO हमाद दीजिए आप अभी एक बटन को आपको डबल टैप करना है मैं आपको बताता हूं देखो गूगल गूगल सिगनल इस पर आपको डबल टैप करना है फिर से सुनिए इसको बता रहा है कि नीचे दिए गए हुए क्लिक पर आप अगर डबल टैप करते हैं तो आपको आपका गूगल अकाउंट में आप एंटर हो जाएंगे इस बटन हमारा आ गया इस पर हमें डबल टैप कर लिया इस पर आप जो है मेरे यहां पर गूगल अकाउंट पूछेगा जिससे मैंने अपना यूट्यूब अकाउंट भी लिंक किया हुआ है ठीक है अगर आपका दूसरा है तो फिर यूज अनदर अकाउंट पर आपको डबल टैप करना है ठीक है लेकि मेरा यहीं है तो मैं इस पर डबल टैप करूंग अभी आप विडियो को जहां से सुनिए दोस्तों वैसे तो इतनी डिफिकल्ट है नहीं सारी चीजे बस एक बार समझने के देरी एक बार समझ में आगे तो फिर आप लोग आराम से उसको कर सकते हैं अब यह मेरा ओपन हो चुका है अब मुझे अलाउ का एक नोटिफिकेशन मिलेगा पर मैं अलाव करूंगा अलाव बटन पर हम लोग डबल टैप करें अब जो है मैंने अलाव कर लिया है अब जो है मैं अपने फाइल को सेलेट कर सकता हुए अब यहाँ पर एक उप्शन आएगा चूज फाइल नाम का उप्शन आएगा उस पर मुझे डबल टैप कर रहा है देखिए अप्लोड फाइल पहले अप्लोड फाइल आएगा बार में चूज फाइल नाम का फोल्डर आएगा ठीक है दोस्तों सॉरी बटन आएगा तो आपको दो बार ऐसा ही करना एं दोनों बार इमेज अटाच करने के लिए वह करना और time package करने के लिए आपको ऐसा ही करना है और सब से पहले आपको इमेज करना एंपिसरी को बाद में अटाच करना है ठीक है तो अभ defect अब्ね चूज फाइल और और एक मेरा एक उत्सका क्हाई मेरे कुछ नहीं है कि मिन्हान दबन कुछ नहीं है तो मुझे ओवियोस लिए мौपマंड'RE डबल टैप करना एक जैसे में गरूँ हो ऊपर त्हब्यों मैं मेरे मीडिया कर Julia कुर्टर में हुं मैंने एससे पहले वाला जो वीडियो था वो शायद मेरा मीडिया कर्वर्टर पर था वो फाइल इसके लिए वो अब मुझे बूल ला है लेकिन मेरी जो इमेज है वो डाउनलोड फोल्डर पर है तो मैं डाउनलोड फोल्डर में कैसे जाऊंगा अभी यहां पर शोरूट्स का बटन आएगा तो मुझे और विकल्प मिलेंगे कि मुझे कहां से उसको फाइल को लेना है विडियो प्लस प्लस यह आपका इंटर्नल स्टोरेज का नाम है क्योंकि मैं फोन यूज करना हूं मोटो जी फाइस प्लस तो मॉस्ट अफ टाइम हमारे डिवाइस का नाम ही वह ले लेता है तो आप लोग इस चीज को ध्यान रखना है तो यह मेरा इंटर्नल स्टोरेज में उस पर डबल टैप करूंगा डाउनलोड फोल्डर में अब मेरे फॉल्डर मेरे फाइल का नाम है माई फोटो माई फोटो इमेज अचा myphoto.jpg तो यह extension है फाइल का थीक है my photo मेरे फोटो का नाम है मेरे इमेज नाम है मैं उस पर डबल टैप करके उसको select करूंगा अब मैरे image तो ले ली और हम लेले हैं आम मुझे mp3 लेना है तो अब पर सेम प्रोसेस को continue परूंगा फिर फिर फाइल में जाओंगा। फिर मैं फोड़ों जाओंगा। नहीं दो चिंब थीर चूब छ инail फाइलं फीर में फाइल जाओंगा। पह फिर शो रूट कई स्तुमार करूंगा। अब मेरे जो फाइल है वह सायोनारा रश्मी का गाना है वह वीडियो डर में है तो मैं वीडियो में जाओंगा भी तो इस वेडियो डर में गाना है अब मैं उसको टबल टैप करता हूं दोस्तों अब एक चीज़ यहां पर आपको करता हूं कि जैसे हम påi dość को अपलोड करते हैं इमेज इडिकरी अपलोड करते हैं तो इमेज अपलोडेट और आप Thom youtuber love अपलोडेट ऐसे ही बोलता है वह गही अब्लोड लेकिन हमें घबराने कि करने एसाнуть हर रहने आप kind अप्लोड ब्लेश को प्लोड वाइब को लुगाउट अफ्लोड फायल फायल तो फायल फायल गुगिए एक फॉब्लाइब भीज़ कि ननाव निया माइफोटो डवाइब जपीज विए उसका साइज बता है उसकी साइज बता दिया ठीक है तो ये हो गया आपका स्टेटस दोनों फाइल्स का अब हमें आगे चलके डिस्क्रिप्शन मिलेंगे दो डिस्क्रिप्शन मिलेंगे यहां से हम दो डिलीट कर सकते हैं अगर हमें गलती से कोई दूसरी फाइल से लेट की है तो अब में दो देखो अभी मेरा टाइटल यहां पे आ रहा है कि दिलीट देखिट यहां यहां पर मेरा जो है टाइटल आ रहा है अब मुझे एक मिनिट अब मुझे यहां पर टाइटल अगर देना है तो मैं उसको छेड़ूंगा अगर नहीं देना तो मैं कुछ भी नहीं करूँगा उसको मैं सीधा description में जाओंगा ठीक है अब मुझे जहां पर description लिखना है तो मैं description लिखूंगा मैं आपको लिख के दिखांगा जी तो दोस्तों चमा चाहता हूं मैंने बीच में इंटरप्ट लाता करूम में गया अब मुझे यहां पर डिस्क्रिप्शन देना है ठीक है मैंने टाइटल दिया था अब मुझे यहां पर डिस्क्रिप्शन देना है टाइटल तो अल्रेडी दिया था जैसे देखे दूस्तों इसमें क्या होता है कि जो हमारी फाइल का नाम होता है वही टाइटल में आ जाता है आप उसको change कर सकते हैं या उसी को continue रख सकते हैं तो मैंने change नहीं किया अब मुझे यहाँ पे description में देना है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा please subscribe this channel ठीक है capital P capital P P L P L L E please please आ गया है सबस्क्राइब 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 भी आ गया my channel m m y y space my c c h check h a charger a n n channel channel भी आ गया प्लीज सबस्क्राइब माई चैनल ओके यह मेरा description भी हो गया अब यहाँ पर आगे एक टैग भी देना होता हमें वो टैग के बारे में किसी और दिन बात करेंगे हम लोग आज टैग का टॉपिक नहीं है अब इतना सब होने के बार दोस्तों सिर्फ हमें करना है क्रिएट वीडियो बटन आप यहां पर यह बोल रहा है कि इमेज और MP3 अपलोड हो जाएगा पूरी तरह से तो आपको क्रिएट वीडियो बटन मिल जाएगा यहां पर यह दी थोड़ा समय लगता है इमेज और MP3 को अपलोड करते होने के लिए तो हमें क्रिएट वीडियो का बटन ना भी मिले तो इसमें कुछ चिंता करना कि कोई बात नहीं कि यहां पूरी दिस्क्रिप्शन में पूरी दिर से लिखा है तो यह हमारा क्योंकि क्रिएट वीडियो बटन मिल रहा है कि यह अप्लोड हो चुका है पूरी दर से इमेज और इमपीटरी कि तो हम लोग यहां पर सिर्फ क्रिएट वीडियो पर डबल टैप करते हैं देखिए हमने टाइटल और डिस्क्रिप्शन दिया और सिर्फ हमने इमेज और इमपीटरी को अप्लोड किया है वाकि कुछ भी किया नहीं हमने तो यहां पर क्रिएट वीडियो पर डबल टैप करते हैं तो हमारे लिए प्रोसेस पूरी हो जाती है हमें एक दो मिनिट में रुखना पड़ेगा डेफ टुराइट स्वाइब करते रहना है हमें अगर तसली नहीं होती हमें तो जैसे ही हो जाएगा विसे देखा प्रोसेसिंग कम्प्लीट का मैसेज आ गया मुझे सब्सक्राइब करते हैं यहां पर पोच रहा है कोई दूसरा भी वीडियो मुझे अप्लोड करना है अब तो मुझे नहीं करना है तो मैं सिदा लोगाउट हो दा हूं जाँ यहां से यहां पर लॉग्णा बटन है लॉग्णा व्यूट पसंद ना भी आ तो हाँ तो बताना क्या खामी रहें तो मैं फिर एक बार आपको याद दिला दूम और पता दू कि यह टेक्नोलोणी का वीडियो नहीं टेक्नोलोडी के चैनल नहीं है तो इस तरह के वीडियो इस चैनल पर नहीं आएंगे बट क्यूंकि दोस्तों ने बहुत रिक्वेस्ट की थी इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया था So, Thank You So Much